नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel info academy पर। और इस वीडियो में आप एक जानकारी प्राप्त करेंगे कि आपने Offline Application Form को आप किस प्रकार से भरेंगे। इससे पिछली वीडियो में हमने बताया था कि Indian Air Force के द्वारा Advertisement No. 5/2021 DR को जारी करके कुल अट्ठासी पदों के लिए विभिन्न ट्रेड्स के लिए Offline Application Form invite किए गए हैं और इस भर्ती की जो अंतिम तारीख है वो है 28 नवंबर 2021। इससे पिछली वीडियो में जो आपने जानकारी प्राप्त की है उसके मुताबिक ही आप इस Application Form को अप्लाई कर सकते हैं और फॉर्म को भर सकते हैं। वो सारी जानकारी आप इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें। अब आपकी वीडियो स्क्रीन पर एक Application Form आपको दिखाई पड़ रहा होगा। इस फॉर्म को आपने किस प्रकार से भरना है, मैंने एग्जाम्पल के तौर पर रेड अक्षरों में लिखकर ये Application Form को भरकर आपको दिखाया गया है। परफॉर्मा फॉर एप्लीकेशन है। Application for the post of में आप लिखेंगे LDC, CMTD, fireman, cook, MTS, जिस भी पद के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस पद का केवल एक पद का आप नाम लिखेंगे। यदि आप सभी पदों के लिए एलिजिबल हैं तो सभी पदों के लिए आपको अलग-अलग Application Form भरना होगा। इनके बाद आप लिखेंगे AOC air force station Palam Delhi. जिस भी, ये मैंने एग्जांपल के तौर पर यहाँ एड्रेस लिखा है, इस एड्रेस की जगह आपने वही एड्रेस लिखना है। आप जिस पोस्ट के लिए, जिस स्टेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उसी स्टेशन का आप यहाँ एड्रेस लिखेंगे, उसी यूनिट का यहाँ नाम लिखेंगे। पॉइंट नंबर एक पर आप पोस्ट अप्लाइड फॉर लिखेंगे। पोस्ट अप्लाइड फॉर में वही पोस्ट का नाम लिखेंगे जिसके लिए आपने application for the post हो पहले लाइन में आपने लिखा है। जिस भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं, सभी पदों के लिए यदि आप एलिजिबल हैं तो सभी के लिए आपको अलग-अलग Application Form भरना होगा। एक फ़ोटो का कॉलम बना है, इस फोटो में आपने फ़ोटो पेस्ट करनी है और सेल्फ अटेस्टेड करनी है। पॉइंट नंबर दो पर आपने कैंडिडेट ने अपना ब्लॉक लेटर्स में नाम लिखना है। जैसे मैंने एग्जांपल के तौर पर यहाँ रामलाल लिखा है, आप भी कैपिटल लेटर में इस प्रकार अपना नाम लिख सकते हैं। पॉइंट नंबर तीन पर फादर नेम श्यामलाल, इसी प्रकार कैपिटल लेटर्स में आप लिखेंगे, श्री श्यामलाल लिखेंगे। पॉइंट नंबर चार पर आपने डेट ऑफ बर्थ लिखनी है। जैसे मैंने यहाँ पंद्रह जून दो हज़ार एक लिखा है, आप भी इसी प्रकार से आप अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है वही यहाँ लिखेंगे। मैंने यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर लिखे हैं, आपने अपने पर्टिकुलर इस प्रकार से भरने हैं। पॉइंट नंबर पाँच पर आपने एज, जो एज है आपकी, एज ऑन Last Date बतानी है। इस भर्ती की जो Last Date है अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस। अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को कैंडिडेट यानी कि आप कितने वर्ष, कितने महीने और कितने दिन के हैं, ईयर के आगे आप अपने कितने साल हैं और महीने के आगे कितने महीने के हैं, दिन कितने हैं वो लिख देंगे। पॉइंट नंबर छः और सात पर आपने एड्रेस फॉर कॉरस्पॉन्डेंस और परमानेंट एड्रेस लिखना है। यदि आपका कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपने कॉरस्पॉन्डेंस, कॉरस्पॉन्डेंस जो आपका एड्रेस है उसको एक बार कंप्लीट कर देना है। उसमें आपने हाउस नंबर, विलेज का नाम और पोस्ट ऑफिस का नाम, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और पिन कोड जरूर लिखना है। जैसे मैंने एग्जांपल के तौर पर रेड अक्षर में आपको भरकर दिखाया गया है। पॉइंट नंबर सात पर आपने परमानेंट एड्रेस और कॉरस्पॉन्डेंस यदि आपका सेम है तो परमानेंट एड्रेस के सामने आप लिख देंगे, एज स्टेटेड अबव भी लिख सकते हैं। यदि आपका दोनों एड्रेस अलग-अलग हैं तो दोनों में फिर आप अलग-अलग से एड्रेस लिखेंगे। पॉइंट नंबर आठ पर आपने बताना है कि आप किस कैटेगरी से संबंध रखते हैं, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, जिस भी श्रेणी से आप संबंध रखते हैं वो यहाँ लिख देंगे। पॉइंट नंबर नौ पर आपने अपनी क्वाजी जो आपकी एजुकेशन Qualification है, योग्यता है, उसका विवरण आपने देना है। दसवीं, बारहवीं, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, जो भी आपकी Qualification है वो आप पॉइंट नंबर नौ पर आप लिखेंगे और Qualification से संबंधित दस्तावेज भी इस Application Form के साथ आपको लगाने होंगे। पॉइंट नंबर दस पर आपने कोई एनी अदर एक्सपीरियंस है आपका, कोई Qualification है वो आपने लिख देना है। सपोज करो जो ड्राइवर के लिए अप्लाई कर रहे हैं या LDC के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उन्हें टेक्निकल Qualification में लिखना पड़ेगा। जो हैवी ड्राइवर का ड्राइविंग का लाइसेंस है आपके पास, उसका नंबर आपको लिखना पड़ेगा। और जो LDC के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो इसमें लिखेंगे कि टाइपिंग की स्पीड आती है, टाइपिंग आती है आपकी हिंदी की या इंग्लिश की आपकी आती है, वो आप यहाँ मेंशन करेंगे। पॉइंट नंबर ग्यारह पर आप लिखेंगे कि आप किस कैटेगरी की पोस्ट के अगेंस्ट अप्लाई करना चाहते हैं। सपोज करो आप ओबीसी के और जनरल की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ जनरल लिखेंगे। यदि आप ओबीसी के हैं और ओबीसी की ही पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ओबीसी लिखेंगे। यदि आप एससी हैं तो जनरल की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो जनरल लिख देंगे। यदि आप एससी की पोस्ट के लिए ही अप्लाई करना चाहते हैं तो आप एससी लिखेंगे। पॉइंट नंबर बारह पर आपने टेक्निकल ट्रेनिंग एक्सपीरियंस का विवरण देना है। जैसे जैसे CMTD के मामले में दो वर्ष का अनुभव मांगा है तो आपका यदि कोई एक्सपीरियंस है तो आप दो वर्ष का अनुभव यहाँ एज ए ड्राइवर लिख सकते हैं। पॉइंट नंबर तेरह के ऊपर आपने डोमिसाइल बताना है कि आप किस राज्य के स्थायी निवासी हैं। उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, जिस भी आप राज्य के हैं वो आपने यहाँ पॉइंट नंबर तेरह पर लिखना है। पॉइंट नंबर चौदह पर आपने बताना है कि आपका नाम पहले से किसी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में आपका नाम दर्ज है या नहीं है। यदि नहीं है तो नो लिखेंगे, यदि आपका दर्ज है तो येस लिखेंगे। यदि आप येस लिखते हैं तो आपने रजिस्ट्रेशन नंबर और name of the employment exchange का नाम भी आपने मेंशन करना है। पॉइंट नंबर पंद्रह पर आपने कुछ नहीं लिखना, ये डिक्लेरेशन है। इसको पढ़कर आपने नीचे सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट के ऊपर आपने सिग्नेचर कर देने हैं और डेट में आप पाँच नवंबर, छः नवंबर, जिस डेट को आप अप्लाई करना चाहते हैं वो अप्लाई करेंगे। इसके नीचे फॉर ऑफिस यूज़ ओनली है, ये चार पॉइंट आपने नहीं भरने हैं। इसके बाद एडमिट कार्ड है, एडमिट कार्ड को आप इस प्रकार से भर लेंगे। किस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई करना है उस पोस्ट का आप एडमिट कार्ड इस प्रकार से भरेंगे। L D C, M T S, C M T D, fireman, cook, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसी पोस्ट का नाम आप यहाँ मेंशन करेंगे। यदि आप सभी पदों के लिए अप्लाई करना है तो सभी पदों के लिए आपको अलग अलग आवेदन भरना पड़ेगा। नेम में आप कैपिटल लेटर्स में अपना नाम लिखेंगे, फादर का नाम लिखेंगे और पॉइंट नंबर तीन पर आपने वही एड्रेस आपने यहाँ लिखना है जो कि आपने ऊपर दिए गए फार्म के छः नंबर कॉलम में आपने लिखा है। पॉइंट नंबर चार और पाँच को आपने खाली छोड़ देना है, ये एयरफोर्स की जो कंट्रोलिंग अथॉरिटी है उसके द्वारा भरा जाएगा। आगे देख लेते हैं इन पदों के लिए आपने लिस्ट ऑफ इनक्लोजर में आपने क्या क्या इनक्लोज करना है, क्या क्या Application Form के साथ आपने क्या क्या एनक्लोज करना है, क्या क्या साथ लगाना है। सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ आपने सभी की लगानी है, जैसे मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट की, बारहवीं की, ग्रेजुएशन की, पोस्ट ग्रेजुएशन की या टाइपिंग सर्टिफिकेट की, जो भी आपकी Qualification है वो आप यहाँ लिख भी देंगे और लगा भी देंगे। और आपने कास्ट का सर्टिफिकेट जैसे OBC, SC, ST, ex serviceman इत्यादि का आपने सर्टिफिकेट लगाना है।
और ड्राइविंग CMTD के केस में आपने ड्राइविंग लाइसेंस की कॉपी लगानी है और इनक्लोजर में भी आप लिख देंगे। Self attested copy of residence certificate, domicile certificate जिसे आप कहते हैं, वो भी आपको लगाना पड़ेगा। और एक आपने वन सेल्फ एड्रेस इन्वेल्प लगाकर जिसके ऊपर आपने अपना पता लिखना है और दस रुपये की उसके ऊपर डाक टिकट लगानी है और दो फोटोग्राफ आपने इस Application Form के ऊपर लगानी है, एक Application Form के ऊपर और एक आपने लगानी है एडमिट कार्ड के ऊपर। दो फोटोग्राफ आपकी लगेंगी। आगे आपने किस प्रकार से किस लिफाफे के अंदर आपने डालकर भेजना है, वो लिफाफे की शेप में आपको एक बॉक्स दिखाई पड़ रहा होगा, इसे आप लिफाफा मान लें, इस लिफाफे के अंदर ही डालकर आपने अपना Application Form भेजना होगा। सबसे ऊपर आप लिखेंगे application for the post of cook, MTS, CMTD, fireman, LDC इत्यादि, जिस भी पोस्ट के लिए आपने आवेदन इस लिफाफे में डालकर भेजना है उसी पोस्ट का नाम आप लिखेंगे और उसके नीचे लिखेंगे अगेंस्ट Advertisement No 5/2021 बाय DR। ये आपने ज़रूर लिखना है क्योंकि यदि आप Advertisement नंबर नहीं लिखेंगे तो आपका एप्लीकेशन भी रद्द हो जाएगा। इसी प्रकार एक कोने में आपने कैटेगरी लिखनी है, OBC, SC, ST, economically weaker section, ex serviceman आपने जरूर लिख देना है। इसके बाद आप लिखेंगे to the air officer commanding air force station Palam New Delhi. इस प्रकार से आपने जिस भी स्टेशन के लिए आपने अप्लाई करना है उस स्टेशन का आपने एड्रेस इस प्रकार से लिख देना है। इसके बाद फ्रॉम का एड्रेस लिखेंगे। फ्रॉम में आपने अपना नाम, father name, village, post office इत्यादि आपने लिखकर एप्लीकेशन का जो लिफाफा है इसको तैयार कर लेना है। इसके बाद इसी प्रकार आपने और इस जो डाक में आपने डालना है ये रजिस्टर्ड पोस्ट नहीं करवाना है, स्पीड पोस्ट नहीं करवाना है, केवल साधारण डाक के माध्यम से ही आपने अपना Application Form भेजना है। आज की वीडियो में बस इतनी ही इन्फॉर्मेशन। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई भर्ती की जानकारी के साथ। तब तक आप चैनल पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।